दोस्तों, आज से बहुत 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 पहले एक महल में बहुत बहुत दूर एक बेबी बॉय पैदा हुआ था, जो कि किंग पेड्रैगन का बेटा था। एक बुद्धिमान मैजिशियन merlin के कहने पर उस बच्चे को सबसे छुपा के पाला गया। कोई भी उस बच्चे की ट्रू आइडेंटिटी के बारे में नहीं जानता था। सालों बाद किंग पेंड्रैगन मर गया। तब वहाँ एक बहुत बड़ी बहस छिड़ गई कि इंग्लैंड का अगला राजा कौन बनेगा। इस मसले को सुलझाने के लिए मैजिशियन merlin ने जादू से एक पत्थर पे एक तलवार को अटका दिया और उसने ये बताया कि एक सच्चा वारिस ही इस तलवार को निकाल पाएगा। जो भी लोग राजा बनना चाहते थे, उन सबने अपना पूरा ज़ोर लगा दिया, लेकिन कोई उस स्वॉर्ड को नहीं निकाल पाया। फिर एक दिन एक जवान लड़का तलवार के पास आया और उसने तलवार को स्टोन में से बाहर निकाल लिया और ये साबित कर दिया कि वो ही असली वारिस है और इंग्लैंड का नया राजा है। वो लड़का कौन था? King Arthur, of course. अगर आपको ये कहानी जानी पहचानी लग रही है तो आप सही हैं। कई legends और मिथ्स हैं King Arthur के, जो कि बच्चों और बड़ों के फेवरेट हैं कई सालों से। इन कहानियों पर कई किताबें और मूवीज़ बनाई गई हैं। merlin और वो स्वॉर्ड सिर्फ इकलौते फेमस पार्ट्स नहीं है Legend of King Arthur के। उसका घर camelot, उसकी वाइफ Queen Guinevere की भी कहानियां हैं। King Arthur की स्वॉर्ड excalibur और उसका भरोसेमंद दोस्त lancelot भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करते हैं। The Knights of the Round Table and the Quest for the Holy Grail भी बहुत एक्साइटिंग कहानियां बनाते हैं। King Arthur कई महान जंग लड़ने और इंग्लैंड को Saxon से बचाने के लिए जाना जाता है। लेकिन क्या इनकी कोई भी कहानी सच है या फिर ये सब सिर्फ काल्पनिक है? क्या ये सच में असली हिस्टोरिकल facts हो सकते हैं? क्या King Arthur सच में था? इस सवाल का जवाब एक रहस्य है। ये कहानी थोड़ी पॉपुलर है और कई हिस्टोरियंस ने King Arthur को स्टडी किया है, फिर भी वो श्योर नहीं है कि ये बंदा सच में था या नहीं। इकलौता डिस्क्रिप्शन जो कि Saxon इन्वेजन के टाइम पर लिखा गया था, उसमें King Arthur के बारे में कुछ मेंशन नहीं किया। इनफैक्ट वो कई सौ सालों बाद तक भी किताबों में नहीं दिखाई दिया। पहला शख्स जिसने इसके बारे में लिखा था वो था नेनियस। नेनियस ने दर्जनों बैटल के बारे में लिखा है जिसमें आर्थर लड़ा था। अनफॉर्चुनेटली एक्सपर्ट्स नहीं मानते कि उस एक आदमी ने इतनी सारी बैटल्स लड़ी होंगी। वक्त और जगह जहाँ पे ये बैटल्स लड़ी गई थी, इसको नामुमकिन बना देती हैं।
नेनियस की वजह से बाकी लोगों ने भी आर्थर के बारे में लिखा और इस तरह कहानियाँ फैलती गई, जिन्हें हम आज पढ़ते हैं। किसी को पक्के तौर पर नहीं पता कि King Arthur सच में था या नहीं, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ऐसा हो सकता है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या King Arthur सच में था? कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतना ही। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और साथ ही वो बेल आइकन भी दबा दीजिए। इससे हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए कीप एक्सप्लोरिंग।